आप देख रहे हैं लोकल लिजट इंडिया गाउं की गोनी दिल इतर जैसे कि आप देख सकते हैं कि जन चाती सब्सक्राइब करते हैं क्या इसके बारे उन से जानते हैं पूरा क्या ना में आपका प्रमुत कुमार तो यह कभी स्टार्ट हुआ था यह देखिए सर 2011 में माननी विधायक जी थे सत्मराण जैसव जी और उस समय आकरके इस विध्यालयक उन्होंने शिल्या न्यास किया था और लोगों में काफी उल्लास था अगल बगल के गाओं में भी तेहां कि जन जाती बहुली इलाका भी है और यहां बहुत गरीब परिवार वस्ति है लोगों में एक कुछ साह जगी थी कि हम लोग बच्चों को एक कुछ सिक्षा इस भी द्याले के मार्जम से मिल जाएगा इसके बाद कारे शुरू हुआ धीरे गती से चलते चलते यह दस साल करीब लग दया पुनह जो है आपका दो हजार तेरह में मानिक पकोडी लाज जी यहां के सांसद से अभी भी हैं यहां के अभी भी सांसद हैं और अबना सुस्वाज या थे उस समय उन्होंने भी 240 बच् यहां पर सिलानास किया और हम लोग काफी उमीद किये लेकिन हर लोग यहां से पूछा करते हैं जो गरीब गाओं के लोग हैं कि यह इसकूल कब चाल भोगा यहां के लड़के कपड़ पाएंगे यह उमीद पतानी उमीद बनके रह जाती है कि यह खुलेगा ऐसा हम लोग उमीद कर रहे हैं हो सकता है कि आपका पहल इसमें सर्क काम्याब हो जाएं जिससे की चाहिए हम सरकार के संदेश करना चाहते हैं कि यह विभाग लपावाही करूव अफ्सो रही है गौवर्मेंट के उस विभात नहीं बता रही है यहां से संचालित होना है उन्हें यह बा बड़ी भारी चुक हो रही है यह विल्डिंग काफी दिनसी तरफ पड़ा रहा तो चालू होने से पहले ही द्वस्त भी हो सकती है अब हमारे पीच यहां की चौकिदार भी हैं उनसे बात करते हैं सर आ जाई है क्या नाम है आपको कुछ अंदाजा है मितलब यह काम आपको आता होगा इंफर्मेशन मिलता होगा कि यह चालू होगा यह बंद होगा आपको परता है यह दरवाजा राम मंदिर का तो नहीं लेकिन सिच्छा के मंदिर का है ऐसा दरवाजा जो सायर पहले कभी खुल गया होता तो आज पास के कई बच्चे आज कहीं आगे बढ़ गए होते पढ़ाई और अच्छे ज्ञान के साथ लेकिन इसकी दुर्दसा यह है कि यह सपा के समय में बनाया गया उनके विकास के युवा जोस वाले तरज पर एक मकबरा साबित हो रहा है मकबरा सिर्फ इसलिए कि सत्ता से बेदखली के बाद सपा सरकार के बाद यहां योगी का राम राज आया और योगी के राम राज में यह एजंडा सायत सब से पीछे इसलिए आया कि तब तक सोन भद्र के ऊपर काली कालिक वाला सायमड रहा होगा लेकिन आज दियम एस राजिलिंगम ने जिस तरीके से इस भवन के पास आकर समाज कल्यान निगम के अधिकारियों को एक साफ संदेश दिया है कि उनकी फाइलों में बंद विकास के नाम पर लूट और इसको एक ग्यारा साल तक गर्त में डालने की सजा उनको मिल सकती है अग जांच में दोसी पाए जाएंगे तो जी हां इस विद्याले की कल्पना समाजवादी पार्टी के मौजूदा सांसत पकवडी लाल और उस समय के सदर विधायक अविनास कुस्वाहा के नाम दर्जह बोर्डों में जो कि सिला न्यास और इस तरीके के भूमिपूजन के इसके बारे में तो ऐसे अधिकारी थोड़ा संग्यान लेते हैं और आते हैं लोगों के भविष्ट को उमीदों को फिर से जगाने के लिए जाज कमेटी के तहत दीयम साहब यहां आए उन्होंने जाज किया सब कुस देखा जाएजा लिया और जाएजा लेने के पाद कार मीदम के अधिकारियों के ऊपर अगर दोसी पाए गए तो कारवाई की बात तक बोली और लोगों को उम्मीद जगाई कि जल्द से जल्द यहां उनके बच्चे आकर पढ़ सकेंगे आप जरा सोचिए अगर सोन भद्र में इस तरीके की अच्छी इंफ्रा वाली ब्यव आज भारती जनता पार्टी के सहयोगी दल अपना दल एसके सांसत हैं और अब भी उनके सांसत बनने के बाज से लेकर इस जिले में चारो विधायक का पद अपने कब्जा में करने वाली भाजपा और उसके सहयोगी दलों के इस विकास के एजन्डे को इतनी देरी क्यों कहीं न कहीं बाधा बनी हो लेकिन आज जिस तरीके से DMS राजलिंगम ने आकर यहां एक आज जगाई है तो यह विश्वास करना चाहिए कि जैसे उन्होंने कई बरस से लटके कई ऐसे एजंडे को अभी तक निपटाया है जो लोगों के जेहन में लोगों के दिमाग में लग पूरा का पूरा परिसर वैसे ही मिलेगा जैसे कभी सपने में इसकी कलपना की गई थी और जिसको ले करके इतने बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माड किया गया था अगर सोन भद्र के लोग पढ़ने लगेंगे तो जाहिर सी बात है यहां के खनन माफियाओं और व लोग आगे बढ़ना चाहते हैं उनको सिर्फ और सिर्फ मौके और उसकी तलास है सुविधाओं की तलास है जिससे वो आगे बढ़ पाएं सायद DMS राजलिंगम की या मुहिम उन लोगों को भी करारा जबाब देगी जो सिच्छा के पदों पर बैट करके घूस लेने के ल कोई आडियो और वीडियो बहुत कम चांस है कि एडिटेड होगा कोई 36 गड़ तो है नहीं यह सोनभद्र है और उपर से यहां योगी का राम राज है और इस जिले में कप्तान आसीश स्रिवास्तव और DMS राजिलिंगम जैसे सजग प्रहरी भी हैं सिच्छा विभाग में बी ऐसे गोरकनाथ पटेल हैं जो काया कल्ब का प्रयास करते हैं यह विद्याले उनके दाइरे में तो नहीं आता लेकिन यहां विकास होगा यह उम्मीद अब जब गई है इस हाज जिंगम जी दौरे पर आए हुए थे उन्होंने जाज किया मौके पर पहुच कर उन्होंने ये कहा समाचका दिर्माण निगंगं के अधिकाई करने का निर्देश दिया है और उन्होंने अश्वाशन दिलाया है कि जल से जल यह काम चालू हो जाएगा उन्होंने कहा है कि बहुत जल से जल आपके बंचीज में पढ़ पाएंगे आज के लिए बस इतना हैं देखते रहें एनलाइन न्यूज काम फूर दिल लिदर सुर मरी के नोरिया खुरन बद